हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी पढ़ाई में व्यस्त होंगे। आपकी इसी पढ़ाई को आगे बढ़ाते हुए आज हम पढ़ने जा रहे हैं एक नया पाठ, एक नया अध्याय, जिसका शीर्षक है ऋण मुक्ति। बच्चों, ऋण मुक्ति यानी कि कर्जे से मुक्ति। आपने किसी से कोई ऋण लिया हो, कर्जा लिया हो तो उससे मुक्ति। तो बच्चों, पहले इस कहानी को हम शुरू कर रहे हैं, उससे पहले इस पाठ का परिचय जान लेते हैं। बच्चों द्वारा बचपन में की गई शैतानियाँ कभी-कभी इतना विद्रूप रूप ले लेती हैं, विद्रूप यानी कि इतना भयंकर रूप ले लेती हैं, यही इस कहानी का मर्म है। लेखक ने अत्यंत कौशल से कहानी के पात्रों द्वारा इस सत्य को उभारा है कि हम सब बचपन में की गई गलतियों की कहीं ना कहीं भरपाई करना चाहते हैं। तो आइए इस कहानी को शुरू करते हैं। आप सभी ध्यान से पढ़िएगा और समझिएगा। एक दिन ऐसा हुआ कि मैं अपनी बूढ़ी दादी की आंखों का इलाज कराने दिल्ली के एक बड़े प्रसिद्ध नेत्र चिकित्सक, बच्चों नेत्र चिकित्सक यानी कि आंखों का डॉक्टर, वो कौन थे? डॉक्टर प्रभात के पास गया। लगभग अंधी हो चुकी दादी को सहारा दिए। जब मैं डॉक्टर प्रभात के कमरे में पहुंचा तो उन्होंने मुस्कुराते हुए दादी का स्वागत किया। आओ आओ दादी अम्मा, कहो क्या तकलीफ है? दादी ने आवाज से ही डॉक्टर की उम्र का अनुमान लगाकर कहा, कोई तकलीफ नहीं बेटा, बुढ़ापे की मारी हूँ, बुढ़ापे में नज़र कमज़ोर हो ही जाती है, पर मैं तो आंखों का डॉक्टर हूँ दादी अम्मा, बुढ़ापे का इलाज मेरे पास कहाँ? डॉक्टर प्रभात ने हंसते हुए कहा। मेरी दादी भी कम विनोदी स्वभाव की नहीं। बच्चों, विनोदी स्वभाव का मतलब क्या है? जिनका स्वभाव मजाक करने वाला होता है उनको कहते हैं विनोदी स्वभाव। कहने लगी, कोई बात नहीं बेटा, तुम आंखों का इलाज ही कर दो, बुढ़ापे का इलाज तो भगवान के पास भी नहीं है। यह सुनकर डॉक्टर प्रभात हंस पड़े और दादी से बात करते हुए उनकी आंखों की जांच करने लगे। उन्होंने विस्तार से कई उपकरणों और यंत्रों की सहायता लेकर दादी की आंखों की जांच की। बीच-बीच में वे बातचीत और हंसी मजाक भी करते जाते थे। मैं चुपचाप बैठा डॉक्टर प्रभात की ओर देख रहा था। पहले तो मुझे उनकी हंसी ही कुछ जानी पहचानी लगी थी, फिर ध्यान से देखने पर उनका चेहरा भी कुछ परिचित सा मालूम हुआ, लेकिन याद नहीं आ रहा था कि मैंने इन्हें पहले कहाँ देखा है। आखिर जब उन्होंने दादी की आंखों की पूरी जांच कर ली तो मैंने पूछ ही लिया, आप कहाँ के रहने वाले हैं डॉक्टर साहब? इलाहाबाद का हूँ। क्यों?
अरे, हम भी इलाहाबाद के ही हैं, दादी मुझसे पहले ही बोल उठी। अच्छा बड़ी खुशी हुई। डॉक्टर प्रभात ने सचमुच खुश होकर पूछा, इलाहाबाद में कहाँ रहते हैं आप लोग? दादी ने जो ही हमारे इलाहाबाद वाले घर का पता ठिकाना बताया, डॉक्टर प्रभात ने मेरी तरफ़ देखा और अचरज भरी प्रसन्नता से बोले, अरे, तुम बबलू तो नहीं हो? अरे, तुम मंटू अचानक मेरे मुँह से निकल गया। तुम आप मेरे बचपन के मित्र मंटू है ना? हाँ भाई, मैं मंटू ही हूँ। वाह यार, तुम खूब मिले। तुम तो शायद जब दूसरी या तीसरी कक्षा में पढ़ते थे, तभी अपने परिवार के साथ दिल्ली चले आए थे, है ना? वाह, मुझे तो सपने में भी आशा नहीं थी कि जीवन में फिर कभी तुमसे भेंट होगी। बच्चों, भेंट होगी यानी कि तुमसे मुलाकात होगी। सच, बड़ी खुशी हुई तुमसे मिलकर। मुझे भी, मैंने अत्यंत प्रसन्न होकर कहा। तभी डॉक्टर प्रभात ने दादी का चेहरा ध्यान से देखा और अचानक उनकी मुस्कान लुप्त हो गई। चेहरा किसी दुखदाई स्मृति में काला सा हो आया। दादी की अत्यधिक कमज़ोर आँखों को डॉक्टर के चेहरे का यह भाव परिवर्तन नज़र नहीं आया। वे प्रसन्न होकर पूछने लगी अच्छा तो तुम दोनों बचपन में साथ साथ खेले हो, यह तो बड़ा अच्छा संयोग रहा। तुम तो अपने ही हुए डॉक्टर बेटा। हाँ तुमने अपना क्या नाम बताया? मंटू इलाहाबाद में हमारे पड़ोस में एक वकील रहते थे, उनके लड़के का नाम भी कुछ ऐसा ही था, बड़ा बदमाश लड़का था। डॉक्टर प्रभात ने कोई उत्तर नहीं दिया। वे सहसा बहुत गंभीर हो गए। दादी के लिए दवाई का पर्चा लिखते हुए उन्होंने कहा, ये बातें फिर कभी होंगी दादी अम्मा, बाहर और भी कई रोगी इंतजार कर रहे हैं। मैं तुम्हारी दवाई लिख रहा हूँ, बाजार से मंगवा लेना और दिन में तीन बार आंखों में डालती रहना। फिर अगले सप्ताह आज के ही दिन आ जाना, तुम्हारी आंखों का ऑपरेशन करना होगा। घबराना मत, ईश्वर ने चाहा तो तुम्हारी आंखें अच्छी हो जाएंगी। बाहर आते ही दादी ने मुझसे पूछा, यह उसी वकील का बेटा मंटुआ था ना? हाँ दादी, बचपन में मेरे साथ पढ़ता था। बस अब तो इसके पास दोबारा आने की ज़रूरत नहीं, मैं इस दुष्ट के हाथों अपनी आंखें नहीं फुड़वाऊंगी। कैसी बातें करती हो दादी, यह तो बहुत माना हुआ डॉक्टर है और अब तो अपनी जान पहचान का भी निकल आया, उसे दुष्ट क्यों कह रही हो? तू भूल गया इसने वहां इलाहाबाद में क्या किया था? क्या किया था? अरे तुझे याद नहीं, इसने मोहल्ले की कुतिया के तीन पिल्लों की आंखें आंख के पौधे का दूध डालकर फोड़ दी थी। तूने ही तो यह बात हम लोगों को बताई थी। उनमें से एक अंधा पिल्ला तूने जिद करके पाला था, यह भी तुझे याद नहीं?
मैं सचमुच ही सब कुछ भूला हुआ था, लेकिन दादी के याद दिलाने पर एक धुंधली सी स्मृति उभरी और जो ही मेरे दिमाग पर थोड़ा ज़ोर दिया, बचपन की यह दुखद स्मृति सहसा कल की सी घटना के रूप में स्पष्ट होकर मेरी आँखों के आगे आ गई। इलाहाबाद में हमारे पड़ोसी वकील साहब की कोठी के पीछे एक बहुत बड़ा बाग और घास का मैदान था। मैं मंटू के साथ अक्सर वहाँ खेला करता था। बाग की मेड़ के पास आग के बहुत से पौधे उगे हुए थे। एक दिन हम खेल खेल में आग के पत्ते तोड़ने लगे। उधर से गुजरते हुए हमारे स्कूल के अध्यापक ने हमें देख लिया। उन्होंने हमें डांट लगाई और बताया कि आग के पत्ते कभी नहीं तोड़ने चाहिए, क्योंकि उन्हें तोड़ने से जो गाढ़ा गाढ़ा सफ़ेद दूध सा निकलता है, वह यदि आँख में चला जाए तो आदमी अंधा हो जाता है। यह जानकारी हम लोगों के लिए एकदम नई और विस्मयकारी थी। बच्चों, विस्मयकारी यानी कि हमें आश्चर्यचकित करने वाली थी। वास्तव में ऐसा होता है या नहीं, यह देखने के लिए मंटू ने एक प्रयोग कर डाला था। प्रयोग करना यानी कि उसने एक एक्सपेरिमेंट कर दिया। ठंड के दिन थे और मोहल्ले में आवारा घूमने वाली एक कुतिया ने वकील साहब की कोठी के पीछे पड़ी सूखी टहनियों के ढेर के नीचे तीन पिल्ले दिए थे। पिल्ले बड़े सुंदर थे। मैं और मंटू उनसे खेला करते थे। आग के दूध के भयानक असर की जानकारी मिलने के अगले दिन जब मैं स्कूल से आकर खाना खाने के बाद मंटू के साथ खेलने गया तो मैंने देखा मंटू आग के पौधों के पास बैठा है और उसके घुटनों में दबा एक पिल्ला के के कर रहा है। दो पिल्ले पास ही कू कू करते इधर उधर भटक रहे थे। नज़दीक जाकर मैंने देखा तो हैरान रह गया। मंटू आग के पत्ते तोड़ तोड़ कर उनका दूध पिल्ले की आँखों में डाल रहा था। यह तूने क्या किया बेवकूफ़? पिल्ला अंधा हो जाएगा, मैंने चिल्ला कर कहा। मंटू ने उस पिल्ले को नीचे रख दिया और बोला, मैंने इन तीनों की आँखों में आग का दूध भर दिया है, अब देखेंगे ये तीनों अंधे होते हैं या नहीं। उस गाढ़े चिपचिपे दूध से तीनों पिल्लों की आँखें बंद हो गई। कुछ दिनों बाद आँखें तो शायद खुल गई थी, लेकिन वे अंधे हो गए थे। मंटू के इस कुकृत्य की जानकारी केवल मुझे ही थी। बच्चों, कुकृत्य यानी कि बुरा कर्म। तो वो कह रहा है कि मंटू के इस बुरे काम की जानकारी केवल मुझे ही थी। मैंने उसे उन प्यारे प्यारे पिल्लों को अंधा बना देने के लिए बहुत बुरा भला कहा था और वकील साहब से शिकायत करने की धमकी भी दी थी।
लेकिन मंटू को एहसास हो गया था कि उसने अपनी जिज्ञासा शांत करने के लिए इस प्रयोग के रूप में एक बड़ा पाप कर डाला है। उसने गिड़गिड़ाकर मुझसे कहा था कि वह बात मैं किसी को न बताऊँ। मैं शायद बताता भी नहीं, लेकिन जब उन तीन पिल्लों में से दो दिन रात कूकू करते इधर से उधर भटकते हुए मर गए, मुझे बहुत दुख हुआ और उस दिन मैं बहुत रोया। दादी माँ और परिवार के अन्य सभी लोग मुझसे बार बार पूछने लगे कि मैं क्यों रो रहा हूँ। पहले मैंने बात छिपाकर अपने मित्र मंटू को बचाने की कोशिश की, लेकिन फिर मुझे तीसरे पिल्ले का ध्यान आ गया, जो अभी जीवित था, और उसकी जान बचाना मुझे मंटू की पिटाई से बचाने से ज़्यादा ज़रूरी लग रहा था। इसलिए मैंने रोते रोते सारी बात बता दी और उस पिल्ले की आँखों का इलाज करवाने की जिद पकड़ ली। सब लोगों ने मंटू को बुरा भला कहा। वकील साहब ने उसकी पिटाई भी की। मुझे भी बहुत कुछ सुनना पड़ा, क्योंकि मैंने भी सब कुछ जानते हुए भी बात को तब तक छुपाए रखा जब तक दो पिल्ले मर नहीं गए। आखिर तीसरे पिल्ले को बचाने के प्रयास किए गए। मैंने जिद करके उसे पाल लिया। पिताजी ने उसकी आँखों का इलाज भी कराया, लेकिन वह अंधा ही रहा। माँ और दादी उसकी बड़ी सेवा करती थी। मैं भी उसका बहुत ध्यान रखता था। उस समय तो उसकी जान बच गई, लेकिन जब वह बड़ा हो गया, एक दिन घर से बाहर निकल गया और सड़क पर किसी वाहन से कुचलकर मर गया। उस घटना को याद कर मैं हैरान रह गया। बचपन में तीन पिल्लों की आँखें फोड़ देने वाला मंटू आज इतना बड़ा नेत्र चिकित्सक। इससे भी ज़्यादा हैरानगी की बात यह थी कि लगभग 35 साल पहले की वह घटना जिसे मैं भूल चुका था, दादी को अभी तक याद थी। निश्चय ही वह घटना डॉक्टर प्रभात को भी याद होगी। तभी तो वे हम लोगों का परिचय पाते ही अचानक चुप, गंभीर और उदास हो गए थे। लेकिन दादी बचपन की उस बात को लेकर अब तो डॉक्टर प्रभात को बुरा भला कहना ठीक नहीं। मैंने दादी को समझाने की कोशिश की। अब वे मंटू नहीं, देश के जाने माने नेत्र चिकित्सक हैं। दूर दूर से लोग उनके पास अपनी आँखों का इलाज कराने आते हैं। अब तक तो वे हज़ारों लोगों को उनकी खोई हुई नेत्र ज्योति लौटा चुके होंगे। बच्चों, नेत्र ज्योति लौटा चुके होंगे, यानी कि उनकी आँखों को ठीक कर चुके होंगे। क्या उनकी इतनी बड़ी सेवा से बचपन की अबोध अवस्था में किया हुआ वह पाप अब तक धुल नहीं गया होगा? कुछ भी हो, मैं उससे अपनी आँखों का इलाज नहीं कराऊँगी, दादी ने निश्चय के स्वर में कहा।
दादी का स्वभाव बिल्कुल बच्चों का सा है। बच्चों का सा है यानी बच्चों के जैसा है। हट पकड़ लेती हैं तो किसी के मनाए नहीं मानती। मैंने उन्हें समझाने की बहुत कोशिश की, लेकिन वे डॉक्टर प्रभात से इलाज कराने को तैयार न हुई। आँखों में डालने की जो दवाई डॉक्टर प्रभात ने लिख कर दी थी, वह भी नहीं खरीदने दी। परिवार के सब लोगों ने उन्हें समझाया, लेकिन वे टस से मस नहीं हुई। टस से मस ना होना यानी कि अपने पर अड़े रहना, अपनी बात पर अड़े रहना, डटे रहना। आखिर शाम को मैंने डॉक्टर प्रभात को टेलीफोन किया और दादी के हट के बारे में बताया। डॉक्टर प्रभात ने गंभीर होकर सब कुछ सुना और बोले, तुम अपने घर का पता बताओ, मैं स्वयं आकर दादी अम्मा को समझाऊँगा। लगभग एक घंटे बाद डॉक्टर प्रभात हमारे घर में थे और दादी से कह रहे थे, दादी अम्मा, मैंने बचपन में जो पाप किया था उसे मैं आज तक नहीं भूला हूँ और मैं उस सांप को भी नहीं भूला हूँ जो आपने मुझे दिया था। जब तक आप इलाहाबाद में रही, मुझे देखते ही कहने लगती, अरे कमबख्त मंटुआ, तूने मासूम पिल्लों की आँखें फोड़ी है, तेरी आँखें भी किसी दिन इसी तरह फूटेंगी। आपके सांप से मुझे अपने पाप का बोध हुआ और मैंने फैसला कर लिया कि मुझे जीवन में नेत्र चिकित्सक ही बनना है। मेरी आँखें तो आपके सांप के कारण कभी न कभी फूटेंगी ही, पर उससे पहले मैं बहुत सी आँखों को रोशनी दे जाऊँगा और बहुत सी आँखों में दो आँखें आपकी भी होंगी दादी अम्मा। डॉक्टर प्रभात की बातों में न जाने कैसा जादू था कि दादी की ही नहीं, हम सब की आँखें भर आई। दादी तो इतनी भाव विह्वल हो उठी कि उन्होंने डॉक्टर प्रभात को पास बुलाकर हृदय से लगा लिया। उसके सिर पर स्नेहपूर्वक हाथ फेरते हुए कहा, जीते रहो मेरे लाल, तुम्हारी आँखों की ज्योति हमेशा बनी रहे। इसके बाद दादी ने मुझे कहा, अरे बबुआ, तेरा बाल सखा आया है, इसकी खातिरदारी नहीं करेगा, जा इसके लिए अच्छी सी मिठाई लेकर आ। और सुन, इसने मेरी आँखों के लिए जो दवाई लिखी थी ना, वह भी खरीद लाना। तो बच्चों, कैसी लगी आपको ये कहानी? आशा करती हूँ कि आपको ये कहानी बहुत पसंद आई होगी और साथ ही आपने सीख ली होगी कि हमें कभी भी कमज़ोर जानवरों पर किसी भी प्रकार का कोई अत्याचार, किसी भी प्रकार का कोई नया प्रयोग नहीं करना चाहिए। आखिरकार उनमें भी प्राण बसते हैं और हम सब मानव हैं। तो बच्चों, कैसी लगी आपको ये कहानी? तो ऐसे ही पढ़ते रहिएगा, आगे बढ़ते रहिएगा और हाँ, इसका अभ्यास भी ज़रूर कीजिएगा।